Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे। Fake News की बातचीत हम सुबह शाम मीडिया पर सुनते हैं और मीडिया पर ही और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पर Fake News का ना ख़त्म होने वाला सिलसिला है। एक ऐसी ही Fake News, एक फेक वीडियो था जो इनफैक्ट फेक नहीं था, वो एक्चुअल वीडियो था, मगर उसको फेक बनाया गया। अभी जून के पहले हफ्ते के दौरान एक Twitter हैंडल से बात फैली कि भारत में चार मुसलमानों को मॉब लिंचिंग से मारा गया है और उस पर जब टाइम्स ऑफ इंडिया ने रिसर्च की तो पता चला कि वो जो मॉब लिंचिंग की स्टोरी थी वो एक्चुअली एक मैजिक शो था जो 2008 का था। 2017 में वो मैजिक शो यूट्यूब पर अपलोड होता है और 2020 जून के पहले हफ्ते में उस पर चर्चा होती है और कहा जाता है कि मारे गए, लुटे गए, Islamophobia बढ़ रहा, मुसलमानों की मॉब लिंचिंग हो रही है। ये देखिए ज़रा स्क्रीन पे आपको नज़र आएगा टाइम्स ऑफ इंडिया का वो जो अलर्ट है फेक वीडियो के बारे में कि magic act video falsely shared as four Muslim men burn alive in India. अब मैं आपको उस जो एक्चुअल वीडियो था जो एक मैजिक शो का है उसकी मैं आपको एक छोटी सी झलक दिखाता हूं। तो मैजिक शो को देखने के लिए लोग लाइंड अप हैं। वो खुशी खुशी जो चार लोग हैं जो मैजिक शो में बर्न अलाइव जिनके बारे में कहा जा रहा है, वो एक आग से गुजरते हैं और उनको दिखाया जा रहा है कि ये मारे गए। बहरहाल जो एक्चुअल जो सिचुएशन है, जो एक्चुअल जो वीडियो है, वो भी आप देख लीजिए। जो अभी आपने देखा, मैं उसी एक्चुअल वीडियो को दोबारा दिखाता हूं जिसको अब वो फेक बना रहे हैं, यानी फेक नहीं है, वीडियो सच्चा है। वो ये दिखा रहे हैं कि ये एक्चुअली बंदे मरे हैं। तो आप अब वो वीडियो देख लीजिए जो ये बना के पेश किया जा रहा है कि ये लोग मरे हैं।
صور الفيديو هذه مثل ما انتم شايفين ثلاث أشخاص مقيدين بالسلاسل والأغلال ومعتبرين مجرمين، وهذا قش يعني بنيان من.
तो एक कुवैती शहरी जो कुवैत के किसी सरकारी डिपार्टमेंट में काम करते हैं, उनका Twitter पे भी काफ़ी वो एक तरह से फॉलोशिप है, वो इस एक्चुअल वीडियो को किस तरह फेक बना के पेश करते हैं, वो जो सीन है वो आपने देखा, वो अपनी अरबी में पीछे तबसरा कर रहे हैं। तो आपको अंदाज़ा हो रहा है कि किस तरह ख़बरें बनाई जाती हैं जब Islamophobia की कैंपेन चलानी हो और फिर उसको बढ़ा चढ़ा के, बल्कि बढ़ा चढ़ा के तो कहना दूर की बात है, उसको किस गलत अंदाज के साथ, किस रॉन्ग डूइंग के साथ पेश किया जाता है। अब आप वो मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ जिसमें ये जो एक्चुअल वीडियो है जो मैजिक शो का था, जब 2017 में अपलोड होता है तो वो कौन से वीडियो चैनल पे आता है, ये देखिए आप स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है कि world's first mass fire escape एक मलप्पुरम स्टेडियम जो गालबन केरला में है, और उसमें ये अगस्त 25 2017 को ये एक्चुअल वीडियो अपलोड होता है जो एक मैजिक शो का है, और ये फायर एस्केप था, इनफैक्ट शो का नाम था फायर एस्केप 2008, यानी 2008 का कहीं वीडियो उनके पास पड़ा होगा जो उन्होंने अगस्त 2017 में उसको अपलोड किया, और अब ये 2020 जून में जाके इसकी एक खबर बनी कि मारे गए, लुटे गए मोदी सरकार में या भारत के दौर में किस तरह मुसलमानों की मॉब लिंचिंग हो रही है। अब वो कुवैती जो शहरी हैं वो उनका भी बायो डाटा जो उनके Twitter अकाउंट पे है वो भी ज़रा आप देख लीजिए। वो member of the training authority at Kuwait Institute of Law and Legal Studies हैं, international arbitrator, master of criminal law भी हैं, director of the Centre for Human Rights और इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ हैं, और उस पर वो ये तबसरा करते हैं। और मुझे हैरत होती है कि ये जो कुवैती सिटीज़न हैं जो इस बात को पता नहीं किस तरह अपने रंग में पेश करते हैं, ये क्लेम करते हैं कि उन्होंने लॉ में डिग्री ली हुई है और वो ह्यूमन राइट्स के भी हैं वहाँ पे। अच्छा, अगर मिडल ईस्ट में, कुवैत में, कतर में, आसपास के इलाकों में कोई ह्यूमन राइट्स की बात करे और ह्यूमन राइट्स वहाँ पे नज़र ना आए तो मुझे हंसी आ जाती है कि भाई ये फिर किस तरह की ह्यूमन राइट्स की एक्टिविटीज़ है। क्या ये सिर्फ और सिर्फ ये कोई अपनी तरफ से फेक खबरें बनाना ह्यूमन राइट्स है? सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम्स के बारे में बात करना ह्यूमन राइट्स है? खुद तो इनके यहाँ मंदिर और चर्च नहीं बन सकता, तो फिर ये किस तरह की ह्यूमन राइट्स की ये बात करते हैं? और वो भी ह्यूमन राइट्स ऐसी बातों पर उठाते हैं जो एग्जिस्ट ही नहीं करते। इसी शख्स ने ट्वीट, जो बेसिक ट्वीट था जून में, उसको शेयर किया, अम्माद का ट्वीट जो पाकिस्तानी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये अम्माद का वीडियो इसी शख्स ने, कुवैती ने शेयर किया था, Four Muslim men burnt alive in India। तो आप इससे अंदाज़ा कर लें कि ये जो ह्यूमन राइट्स का क्लेम करने वाले कुवैती हैं, इनकी कितनी की रिसर्च है और एक मैजिक शो के वीडियो को बना के ये आगे असल के तौर पर पेश करते हैं। कितना बड़ा फेक काम कर रहे हैं। अब मैं वो वीडियो भी आपको दिखाता हूँ जो फेक और असल है। असल वीडियो को ही फेक बनाया गया। आप ये देखिए ज़रा ये वीडियो।
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو صور في الهند، في قرية من قرى الهند. صور الفيديو هذه مثل ما انتم شايفين ثلاث أشخاص مقيدين بالسلاسل والأغلال ومعتبرين مجرمين، وهذا قش يعني بنيان من القش. حكم على الثلاثة هذولي بالموت حرقا بالنار. وش الجريمة؟ راح تستغربون الجريمة وش هي. الجريمة أنهم قتلوا بقرة، بقرة بس، يعني ما هي بجريمة.
आप ये वीडियो देख रहे हैं और इसके साथ मैं दूसरा वीडियो भी आपको दिखाऊंगा अपने इस तबसरे के साथ। दोनों आपको विंडो में नज़र आ रहे हैं। आपको साफ पता चल रहा है कि ये जो मैजिक शो में पार्टिसिपेंट थे चार लोग, ये किस तरह हंसी खुशी तैयार होके जाते हैं। इनमें जब हमने नाम रिसर्च की इसी यूट्यूब पर, जिसमें ये असल वीडियो लगा था 2008 का ये मैजिक शो था, जो 2017 में अपलोड हुआ तो उसमें जो नाम हैं केरला के फोर सिटीजन्स के हैं, जिनमें दो शाहजहां नामी एक साहब हैं और हमीद अदाकारा हैं जो मुस्लिम बैकग्राउंड के नाम बताते हैं। इसी तरह सुधीर और जो पूथिया हैं, ये of course non Muslim background के हैं। तो ये इस मैजिक शो में जाते हैं, कितने अच्छे कपड़े पहने हुए हैं, क्या इनको बर्नड अलाइव किया गया है, वो इस तरह जाएंगे तैयार श्यार होके जिस तरह आप देख रहे हैं। तो एक तरफ आपको नज़र आ रहा है एक्चुअल वीडियो, जो एक्चुअली वीडियो, दूसरी तरफ भी आपको जो वीडियो नज़र आ रहा है वो भी एक्चुअल वीडियो है, मगर उस पर ये अरबी जो कुवैती साहब हैं ये अपना तबसरा कर रहे हैं और अपने तबसरे में ये बता रहे हैं कि ओहो मुसलमानों के साथ क्या जुल्म हो गया, ये मारे गए, ये लुटे गए और भारत तो एंटी मुस्लिम है और ख़ास तौर पर जो आज का बीजेपी सरकार है वो तो एंटी मुस्लिम है। उन्होंने भारत के नीतीश कुमार जी को भी टैग कर दिया उस कुवैती शेख ने। ना तो उस शख्स को रिसर्च की तमीज़ है, ना उसको ये पता है कि रिसर्च की सेंस क्या होती है, और ख़ुद को वो लॉयर कहता है और ये वीडियो अपने अरबिक तबसरे के साथ आगे लेकर चल रहा है और बता रहा है कि भारत में किस कदर मुसलमानों का बुरा हाल है, इन जस्टिस है, और अपनी तरफ से वो ह्यूमन राइट्स का दावा कर रहा है। वो ये कह रहा है कि ह्यूमन राइट्स की किस कदर जो है मैस और ग्रॉस वायलेशन है वो भारत में हो रही है। और इस शख्स को इतनी तमीज़ नहीं, इस कुवैती शहर को, इसको इतनी सेंस नहीं, इसको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं कि वो जो वीडियो जहां से मैजिक शो से आया, जो 2008 का मैजिक शो है, जो 2017 में अपलोड होता है, और वो 2017 में अपलोड होने वाले वीडियो के बारे में जिस तरह वो अपना वीडियो बनाता है, उसी वीडियो को लेकर, असल वीडियो को जो मैजिक शो का वीडियो है, उस असल वीडियो को लेकर वो अब अपना एक वीडियो बनाता है जिसमें अरबी का पूरे का पूरा तबसरा जारी करता है, अरबी के वो जो लैंग्वेज है उसके तबसरे लिखता है और इसको आगे फैलाता है। यानी एक असल वीडियो जो एक मैजिक शो का है उसको ये शख्स फेक बनाता है और ख़ुद को ये लॉयर कहता है, इंटरनेशनल लॉयर कहता है, ह्यूमन राइट्स का चैंपियन कहता है। Shame on this guy and shame on all those who buy this propaganda. किस कदर शर्म की बात है, किस कदर दुख की बात है कि इस तरह का प्रोपेगेंडा हो रहा है। मिडल ईस्ट के जो बहुत सारी हुकूमतें हैं, बहुत सारे लोग हैं, वो भारत से इतना प्यार करते हैं, वो भारत को समझते हैं।
मगर ये जो मजमा है जो देख रहा है इस सारे शो को, जो केरला में 2008 को हुआ, वो एंजॉय कर रहा है। ये एक शो है, ये चार लोग इसमें शामिल होते हैं, वो उसमें आग में कूदते हैं। ये एक बहुत बड़ा आपको बाड़ नज़र आ रही है जिसमें आग लगाई जा रही है, वो उसमें कूदते हैं, सब जिंदा बात है, because ये इसमें एक मैजिक शो है। अब वो ये बता रहा है, अरबी ये बता रहा है कि इसमें चार लोगों को जिंदा दफना दिया गया, जिंदा मार दिया गया। अनबिलीवेबल। और जबकि असल वीडियो को ही वो यूज़ करता है, ये भी नहीं है कि ये वीडियो वो कोई नकली बनाता है, ये असल वीडियो है, वो यूज़ करता है इस वीडियो को और दिखाता है कि ये देखिए चार लोगों को मार दिया गया, जबकि ये मजमा इसको एंजॉय कर रहा है। ये एक मैजिक शो है, उन चार लोगों को कुछ नहीं हुआ, बड़े अच्छे उन्होंने कपड़े पहने हुए थे और वो उसी तरह गए। उसमें जो मैजिशियन है मिस्टर पुथिया जो जिसका नाम है, वो भी इसमें शामिल होता है। He is one of the four people. तो वो ये सारा वीडियो है, ये सारा खेल है। तो बहरहाल बड़े ही अफसोस की बात है कि असल बात को कितने प्रोपेगेंडे के साथ पेश किया जाता है, फिर इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स का उसको इशू बनाया जाता है। मैं इसी मुद्दा पर बातचीत के लिए ले रहा हूँ भारत से मध्य प्रदेश में जो बीजेपी के स्पोक्स पर्सन भी हैं और मेरी तरह वो भी मुस्लिम बैकग्राउंड से हैं, DrGulrezSheikh जी, वो इस पर मज़ीद रोशनी डालेंगे। ये वीडियो जो हमने देखा और इस पर जून के फर्स्ट वीक में एक कुवैती शेख ने ट्वीट दिया और उन्होंने कहा कि देखें हिंदुस्तान में मुसलमानों का क्या हाल है, उनको ज़िंदा जलाया जा रहा है, चार लोगों को ज़िंदा जला दिया गया। अब उन्होंने ना तहकीक की और जिस तरह की बेवकूफ़ाना बातें की, उसमें ये कहा कि ये वीडियो जिसमें चार मुसलमानों को जलाया जा रहा है, आपने और मैंने वो वीडियो देखा, उसमें वो मुसलमान और हिंदू दोनों ही हैं, चार लोग हैं, जो एक मैजिक शो है उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और 2017 में ये मैजिक शो का वीडियो लगा था उस मैजिशियन के यूट्यूब के चैनल पे। एक पाकिस्तानी लड़का जो है इमाद यंग सा, मैंने Twitter पर उसके देखा, उसके 70 हार्डली शायद फॉलोअर्स हैं और वो कहीं <laughs> मिडल ईस्ट में रहता है।
जी।
उसने इसको ट्वीट किया और एक भारत में कोई जो मुसलमान छोकरा कहूँगा यंग सा, उसने एक न्यूज़ बन, बनाई कि ओहो क्या हो गया, मारे गए लुटे गए, मुसलमानों का क्या हाल है। और जब इंडिया टाइम्स ने उस पर रिसर्च की तो ये बात खुली कि ये तो 2017 का वीडियो था। तो ये कहानी क्या वहाँ पे भारत में रोज़ रिपीट होती है, इस तरह के फेक वीडियो रोज़ चलते हैं, या ये कोई यूनिक बात है?
देखिए ताहिर साहब, एक बात याद रखें कि हम जो आज के साइबर युग में जी रहे हैं, इसमें साइबर वॉर भी होती है और जो इंफॉर्मेशन वॉरफेयर भी होता है, तो ये सब इसी का पार्ट है। अब आपने एक बात कही कि पाकिस्तानी जो लड़का था जो मिडल ईस्ट में रहता था उसके फॉलोअर्स 17 थे कुल। तो आप यूजुअली देखेंगे कि इस प्रकार की जो चीजें आती हैं उन लोगों के द्वारा प्रोपोगेट की जाती हैं जिनके Twitter पे भी फॉलोअर्स बहुत कम होते हैं, या फिर आप देखेंगे कुछ समय वो अकाउंट एक्टिव रहेगा तो फिर वो खत्म हो जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि जो आईएसपीआर है, आईएसआई है, इस प्रकार के जो टूल्स है उसको उपयोग करते हैं भारत के खिलाफ, ताकि भारत की एक तो जो आवाम है, चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, उनके बीच में आपस में फ्रिक्शंस पैदा कर सकें। जबकि आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं कि भारत में सब आपसी सौहार्द के साथ और भाईचारे के साथ, अमन के साथ जीते हैं। लेकिन मैंने आपको जिस प्रकार से कहा कि साइबर वॉर का जो जमाना है, तो उसमें कहीं ना कहीं कुछ मूर्ख लोग शिकार हो जाते हैं, उसको सही मानने लगते हैं, ये भी वही है। और हो सकता है कि जो पाकिस्तानी लड़का वहां पर मिडल ईस्ट में रह रहा है, जिसके सत्रह फॉलोअर्स थे, we never know कि वो पाकिस्तान में बैठा है, केवल उसने मिडल ईस्ट का अपना एड्रेस लिख रखा है, या मिडल ईस्ट में रहते हुए भी पाकिस्तान की सेना के लिए या वहां की एजेंसीज के लिए काम कर रहा हो, इस प्रकार से काम कर रहा हो कि मिडल ईस्ट में भारतवासियों की रेप्यूटेशन खराब करना। तो ये सब इन चीजों का एक पार्ट है। और मैं तो हमेशा इसके ऊपर भी हमेशा मुझे संशय रहा है टिकटॉक के ऊपर भी, क्योंकि TikTok is basically a Chinese app. अब आप पाकिस्तान में कोई भी वीडियो शूट कर ले, किसी को तिलक लगा दे और किसी को दाढ़ी रखवा कर दे और वीडियो शूट करके यदि आप चाइना भेज देते हैं, क्योंकि दोनों की तो मिली भगत है, तो वो वीडियो टिकटॉक के माध्यम से पूरी दुनिया में सर्कुलेट इंडिया का बता दिया जाए। तो आप ये देखिए ना कि इंडियंस और पाकिस्तानी दिखने में तो दोनों लुक अलाइक हैं, तो उसको देख कर तो कोई नहीं बोल सकता कि ये भारतीय है या पाकिस्तानी है। तो और इस तरह से भ्रांतियां फैलाई जाती है। इसके दो कारण हैं, एक तो भारत के अंदर दो कम्युनिटीज के बीच में संघर्ष कराना की कोशिश करना, और दूसरा भारत की छवि को अंतरराष्ट्रीय स्तर पर कहीं ना कहीं ठेस पहुंचाना। तो ये जो है, ये पड़ोस के जो दो शैतान मुल्क हैं, एक हमारे ईस्ट में है, एक हमारे वेस्ट में है, ये इनकी कारगुजारियां हैं। और वो तो एक मैजिक शो का था सर, जब मैजिक शो को आप कुछ भी इस तरह से, तो फिर मूवी में भी बहुत सारे सीन होते हैं, आप उसको इंडिया का बता दें।
देखिए, बात यह है कि चलिए वो पाकिस्तान की तरफ से तो ये इस तरह के काम होंगे, मगर एक न्यूज़ जो था बुलेटिन भी चला जो बड़ा ही लोकल था, किसी भारतीय छोकरे ने वो बनाया कि उसने कहा कि देखें ये इस वीडियो को देखें, इसमें मार दिया गया और मुसलमानों की मॉब लिंचिंग हो रही है। तो वो भारत में इस तरह के जो एलिमेंट्स मौजूद हैं जो इस तरह का प्रोपेगेंडा करते हैं, उनके बारे आप क्या कहेंगे?
देखिए, गुमराह लोग हैं। दूसरी बात, मैं सभी को ऐसे एलिमेंट्स को भी जो भारत की धरती पर वास करते हैं उनको भी एक संदेश आपके चैनल के माध्यम से देना चाहता हूं, क्योंकि मैं जानता हूं कि आपकी चैनल की जो रीच है भारत में भी अच्छी खासी है, कि भारत एक ऐसा देश है जहां मीडिया की आउटरीच बहुत ज्यादा है। ऐसा कुछ होता है तो मीडिया हर बार रिपोर्ट करता है। तो किसी चीज को भी जो इंटरनेट पर सर्कुलेट होती हो, Twitter पे सर्कुलेट होती हो या दूसरे नेट बेस्ड माध्यमों पे सर्कुलेट होती हो, उसको प्रथम दृष्टिया कभी नहीं मानना चाहिए जब तक आप उसकी एनालिसिस नहीं करें। और एनालिसिस करना बड़ा आसान होता है, थोड़ा सा आप उसके तहकीकात में जाएंगे तो 10 से 15 मिनट में आपको मालूम पड़ जाता है क्या फेक है क्या सही है।
और ये बताइए कि आप जी मैं समझता हूँ।
तो डोंट बी कैरिड अवे.
और ये बताइए कि ख़ास तौर पर आपका बहुत तल्लुक मिडल ईस्ट से है, आप बहुत आते जाते रहते हैं, आजकल कोविड के ज़माने में नहीं आ जा रहे, ये एक अलग बात है। वहाँ के एक कुवैती शेख ने ये ऐसा क्यों किया, उसका क्या एजेंडा हो सकता है? मिडल ईस्ट के तो भारत के साथ बहुत अच्छे टर्म्स हैं, ख़ास तौर पर जब से आ, मोदी जी की दोनों सरकारें चली आ रही हैं।
देखिए, मैं मिडिल ईस्ट के लोगों को भी जानता हूँ, बहुत सारे मेरे दोस्त भी हैं, तो उन लोगों की दृष्टि में भारत एक बहुत अच्छा देश है और भारतीय उनके मित्र हैं। अब उनमें से भी कुछ लोग हो सकते हैं कि जो ये पाकिस्तानी एलिमेंट्स हैं वहां पर जो रह रहे हैं उनको ब्रेन वॉश करते हो, उनको गलत चीजें बताते हो, वो भी कैरिड अवे हो जाते हो। लेकिन ये जो झूठ है ज्यादा देर नहीं चल सकता। फाइनली आप देखिए कि बीच में कुछ कुछ हुआ था, उसके बाद मिडिल ईस्ट की ज्यादातर कंट्रीज ने तो इस पे इस्लामिक इस्लामिक कॉन्फ्रेंस जो थे उसमें भी उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन उसमें भी उन्होंने भारत का सहयोग किया पाकिस्तान के विपरीत जाकर, और दूसरे मुस्लिम कंट्रीज ने भी प्रमुखता से मालदीव्स ने भारत का सपोर्ट किया, तो वहां पे भी पाकिस्तान को नीचा देखने पड़ा। तो हो सकता है उनके कुछ एलिमेंट्स जो हो वो कैरिड अवे हो जाते हो इस तरह से प्रोपेगेंडा से। लेकिन आप ब्रॉडली देखें तो अभी अभी जियो के अंदर you Abu Dhabi की एक कंपनी ने बड़ा इन्वेस्टमेंट किया है। तो भारत को ये लोग सब इस तरह से देखते हैं कि वहां से ठंडी हवा आती है सुकून की।
वो बिल्कुल ठीक बात है।
ये वहाँ की बहुत आयत है।
हाँ, ये जो अरब ये जो कुवैती शेख हैं, ये कुवैत में ही रहते हैं और सरकारी मुलाजिम है जो उनका Twitter अकाउंट बताता है और उनकी अच्छी खासी फॉलोअरशिप है। बहरहाल ये अपनी जगह पे आखिर में मैं इस मुद्दे पे आपसे Gulrez Sheikh भाई जानना चाहूँगा कि आप भारत की सरकार में भी जाने जाते हैं, बीजेपी पार्टी के स्पोक्स पर्सन हैं मध्य प्रदेश के और ख़ुद मुस्लिम भी हैं।
अच्छा।
ये जो मॉब लिंचिंग के कोई दो चार इंसिडेंट होते हैं जो सैड हैं, जो सिर्फ मुसलमानों के साथ नहीं होते, अभी हिंदुओं के साथ भी हुए, मुसलमानों के हवाले से Islamophobia का ये जो एक भारत में एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, अब मुझे एक मुस्लिम की हैसियत से बताइए कि इसमें कितना सच है, कितना Islamophobia भारत में है। ये मॉब लिंचिंग जब से बीजेपी की दूसरी सरकार चल रही है, अगर हम पास में देखें तो इस तरह के राइट्स और वो ज़्यादा होते थे, अब तो बहुत कम होते चले जा रहे हैं। तो आपका क्या टेक है इस पर, इस सारी सूरत हाल पे?
देखिए ताहिर भाई, मैंने अपने जीवन में कभी यह चीज महसूस नहीं की। जब मेरे पास अभी रमज़ान गए तो रमज़ान में जब पार्टी की भी बैठकें होती थी, कभी इफ्तार के समय होती थी, तो मैं कहता था कि सर मैं 15-20 मिनट, भाई साहब 15-20 मिनट के बाद आऊंगा, मेरे इफ्तार का समय है। और वो लोग कोशिश बेचारे ये करते थे कि टाइम ऐसा रखें कि मैं भी कहीं इफ्तार में देरी नहीं हो मैं मुझे या नमाज में देरी नहीं हो। तो भारत में ये सब चीजें नहीं होती हैं। अब 132 करोड़ लोगों का ये विशाल राष्ट्र है, उसमें अगर 2-3 इंसिडेंट्स होते हैं और उसको यदि हाईलाइट कर करके कर करके प्रस्तुत किया जाए तो मैं सोचता हूं कि गलत है वह।
बहुत बहुत शुक्रिया DrGulrezSheikh भाई इस मुद्दे पे अपनी ओपिनियन देने का, और हम आपके शुक्रगुजार हैं। यूट्यूब पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.